Hi guys and welcome back to my YouTube channel. So guys इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ अपनी कार के interior से थोड़ी छेड़छाड़। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, गाड़ी अपने पास जेन एल एक्स आई और इसके interior के लिए जो है मैंने थोड़ी यहाँ पर कस्टमाइजेशन सोची है और कस्टमाइजेशन वो कैसे रहने वाली है आपको आगे वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए करते हैं वीडियो स्टार्ट। तो चलिए। तो ये है अपना एक प्रोडक्ट जो कि सिल्वर कलर का स्प्रे पेंट है, जैसा आप देख सकते हैं, और समुराई की तरफ से आने वाला ये पेंट है। तो ये मैंने सिल्वर कलर में मंगवाया है, जैसा आप देख भी सकते हैं यहाँ पर सिल्वर। सो गाइस यहाँ पर अपनी गाड़ी के जो भी पार्ट्स पेंट होने वाले हैं उनको मैं अभी खोलने वाला हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं ये है मीटर का कवर, इसको भी हम सिल्वर करेंगे। और ये सेंटर कंसोल का कवर, इसको भी मैं सिल्वर करने वाला हूँ। और ये है एसी वेंट्स, और सेम इसी तरीके से एक यहाँ पर भी है, मतलब दूसरा यहाँ पर भी है, इसको भी मैं खोल कर सिल्वर करने वाला हूँ। तो डैशबोर्ड में हम थोड़ा सा अपना सिल्वर टच देंगे यहाँ पर। और सिल्वर डैशबोर्ड आपने देखा होगा, पहले जैन कार बनाती थी, एक जैन स्टील भी आती थी, उनके ये पार्ट जो है सिल्वर होते थे। तो वहीं से थोड़ा इंस्पिरेशन लेके मैंने ये चीज़ करने की सोची है और उनका डैशबोर्ड काफ़ी अच्छा लगता है, काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है। तो इसीलिए मैंने इस डैशबोर्ड पर सिल्वर कलर चूज़ किया। मैंने काफ़ी कलर मैच किए, इसमें रेड भी मैच किया, येलो भी मैच किया, लेकिन कोई भी जच नहीं रहा था। तो इसीलिए जो है मैंने सिल्वर कलर ऑर्डर किया और अब मैं सिल्वर करने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं इन पार्ट्स को खोल लेता हूँ। सो गाइज़ अपने जितने भी पार्ट्स हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं, ये एसी वेंट्स रखे हैं और बीच का कंसोल और जो मीटर का कवर है, ये मैं सेंडिंग करने वाला हूँ अभी। और सेंडिंग मैं करने वाला हूँ ये 800 नंबर के सैंड पेपर से। और सेंडिंग में आपको यही ध्यान रखना है कि आप भी कोई बड़े नंबर का रेगमार यूज़ करें, मतलब कि आपको 100 या 200 नंबर का रेगमार यूज़ नहीं करना है। और इसीलिए मैं 800 नंबर का ये सैंड पेपर यूज़ कर रहा हूँ। उससे होगा ये कि इस पार्ट पर स्क्रैचेस नहीं आएंगे और जब हम इस पर पेंट करेंगे वो स्क्रैचेस नज़र नहीं आएंगे। तो इसलिए जो है मैं 800 नंबर का ये सैंड पेपर यूज़ करने वाला हूँ। और अभी इनकी सैंडिंग स्टार्ट करते हैं। तो गाइस स्टार्टिंग मैं अपने सेंटर कंसोल से करने वाला हूँ और इसको मैं थोड़ा गीला करूँगा पहले। गीले सैंडिंग से होगा ये कि इस पार्ट पर स्क्रैचेस नहीं आएंगे। और अब हम अपनी सैंडिंग स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आपको सैंडिंग हल्के हाथ से करनी है, मतलब ज़्यादा भी प्रेशर लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है इस पर। तो सैंडिंग का प्रोसेस सभी पार्ट्स में यही सेम तरीका रहने वाला है। तो सभी पार्ट्स को इसी तरह से सैंडिंग करनी है।
सो गाइज़ यहाँ पर अपने सभी पार्ट्स की सैंडिंग कंप्लीट हो चुकी है और जैसे कि आप देख सकते हैं ये है डैशबोर्ड के सेंटर वाला पार्ट जहाँ पर हमारे एसी के कंट्रोल्स होते हैं। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल ड्राई हो चुका है। तो सैंडिंग इसकी बहुत अच्छे से की है मैंने और आप देख सकते हैं इसमें थोड़ा आपको वाइट वाइट भी नज़र आ रहा होगा, मतलब कि जो इसकी ऊपर की कोटिंग होती है जो हमको ब्लैक दिखाई देती है वो मैंने बिल्कुल उतार दी है सैंडिंग करके और अब ये कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है। और सेम इसी तरीके से ये एसी वेंट्स भी आप देख सकते हैं कितने ड्राई कर दिया है मैंने, मतलब कि ऊपर का जो इनका पेंट होता है वो मैंने बिल्कुल रिमूव कर दिया है, जिससे कि जब हम पेंट करेंगे इन पार्ट्स पर उससे हमारी पेंट की पकड़ अच्छे से बनेगी। तो सैंडिंग करने का यही फ़ायदा होता है। तो ये एसी वेंट दोनों सिल्वर रहने वाले हैं। और अब करते हैं इन पार्ट्स को पेंट अपने सिल्वर स्प्रे कैन से। सो गाइस सबसे पहले मैंने रेडी किया है ये डैशबोर्ड के सेंटर वाला पार्ट और पेंट के मैं यहाँ पर दो कोट लगाने वाला हूँ। सबसे पहले हम एक रफली कोट लेंगे इसका, मतलब कि जिस जगह हम कर सकते हैं आसानी से वहाँ हम कर देंगे, और दूसरी बार में हम इस पेंट के प्रोसेस को कंप्लीट कर देंगे। और इस बोतल को आपको दो से तीन मिनट तक शेक करना है। और इस पैनल के नीचे मैंने एक पन्नी और बिछा ली है जिससे कि हमारा पेंट वगैरह ख़राब ना हो। तो जैसा कि अभी आप देख पा रहे हैं सिल्वर पेंट अपना यहाँ पर हो चुका है और ये मैंने सिर्फ अभी एक कोट किया है। तो दूसरे कोट करने के लिए हमको इसमें 10 से 15 मिनट का टाइम देना है। और अगर सर्दियों का टाइम चल रहा है तो आपको इसको कम से कम आधा घंटा सुखाना है, और अगर गर्मियों का टाइम है तो 10 से 15 मिनट भी चल जाएगा। 10 से 15 मिनट बाद जो है पेंट सूख जाएगा और आप इस पर दूसरा कोट अप्लाई कर सकते हो। और जितने टाइम में ये पार्ट सूख रहा है इतने टाइम पर आप किसी और पार्ट को भी पेंट कर सकते हो। इसको सूखने देता हूँ और किसी दूसरे पार्ट पर अभी पेंट करता हूँ, इससे आपका टाइम बचेगा। और इन एसी वेंट्स का भी पहला कोट कंप्लीट हो चुका है और अभी इनको सूखने का टाइम देते हैं। और अपना पहला पार्ट ये सूख रहा है। सो गाइज अब मैं करने जा रहा हूँ इस पर सेकंड कोट। जो हमने सबसे पहले पार्ट पेंट किया था ये वही पार्ट है। सो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी मैंने इस पार्ट पर सेकंड कोट ही कंप्लीट किया है और ये सूख भी चुका है। आप देख सकते हैं कि कलर क्या ही निकल कर आया है इसमें, कलर बहुत ज़बरदस्त लग रहा है और सिल्वर कलर में ये पार्ट बहुत अच्छा लग रहा है।
One K, one K, one K.
तो यहाँ पर अपनी गाड़ी में जो भी पार्ट्स मैंने खोले थे पेंट के लिए, वो सारे लग चुके हैं। और आप देख सकते हैं मैंने इनको भी सिल्वर किया है। तो ये कवर पहले इस कलर का होता था, लेकिन मैंने इसको भी सिल्वर किया है। और इन पावर विंडो के बटन के कवर को भी मैंने सिल्वर किया है। और ये जो एक पॉकेट बनी हुई है जिससे हम डोर खोलते हैं या बंद करते हैं, इसको भी मैंने सिल्वर किया है, जैसा आप देख सकते हैं। और सिल्वर करने के बाद इनकी लुक काफ़ी अच्छी लग रही है। ये मैंने पीछे के दरवाज़ों पर भी किया है। और आप एक बार पेंट की क्लैरिटी देख सकते हैं। और इसको देखकर कोई कह नहीं सकता कि ये पेंट स्प्रे वाला हुआ है और हमने ये खुद से किया है। और सेंटर वाले एसी वेंट का कवर आप देख सकते हैं, सिल्वर कलर इस पर भी काफ़ी जच रहा है। और बाकी अपने एसी वेंट्स तो मैंने कर ही दिए थे। यहाँ पर भी एक पॉकेट मिलती है हमको, इसमें कॉइन्स वगैरह डालते हैं, तो मैंने इसको भी सिल्वर किया है। और ब्लैक पेंट मैंने इसमें किया है, इस स्टेयरिंग के सेंटर पोर्शन पे किया है, जिससे हम हॉर्न देते हैं गाड़ी का। और बाकी इस वीडियो में इतना ही था। आई होप आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा और आप भी कुछ इस तरीके से ही अपनी गाड़ी कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। और ये छोटे-छोटे आइडियाज़ गाड़ी को अंदर से काफ़ी सही बना देते हैं। सो गाइज़, इस वीडियो में इतना ही था और इस वीडियो में मैंने आपको दिखाया कि आप खुद से अपनी गाड़ी का इंटीरियर कैसे कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। आप अलग तरह का भी पेंट यूज़ कर सकते हैं, जैसे मैंने इसमें सिल्वर पेंट यूज़ किया। आप रेड, येलो या जो भी आपकी पसंद में पेंट आता हो आप उसको अपने इंटीरियर में कर सकते हैं। बस आपको ध्यान ये रखना है कि आपके इंटीरियर के साथ उस पेंट का कॉम्बिनेशन मैच होना चाहिए। सो गाइज, आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।